Hello friends, welcome to math easy. Friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे profit and loss पे बेस्ड क्वेश्चन जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम सीखेंगे, एक दुकानदार किसी वस्तु को 15 परसेंट हानि पर पचासी सौ रुपये में बेचता है तो वस्तु का क्रय मूल्य बताइए। फ्रेंड्स, अगर ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में दिख जाए तो आप कोई फार्मूले के चक्कर में मत पड़ना, क्योंकि अगर फार्मूले के चक्कर में आप पड़े तो आपका टाइम बर्बाद होगा। मैं आपको ऐसी ट्रिक बताता हूँ जिससे आप चुटकी में क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ऐसे क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, किसी वस्तु को 15 परसेंट की हानि पर, तो आपको मैं बता दूँ कि जो क्रय मूल्य होता है वो 100 परसेंट होता है। क्रय मूल्य को हम क्या कहते हैं, कॉस्ट प्राइस, सीपी। इसे ये हमेशा 100 परसेंट होता है। इस पे ही अगर हमें कुछ लाभ होता है तो जो सेलिंग प्राइस हो जाता है वो इससे ज़्यादा हो जाता है। अगर मान लीजिए कि 10 परसेंट का लाभ हुआ तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाता है, 110 यानी 110 परसेंट हो जाता है। अगर हानि होती है तो इससे कम हो जाता है। अगर 10 परसेंट की हानि होती है तो 100 माइनस दस करेंगे 90 परसेंट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे हमें 15 परसेंट की हानि हो रही है, तो यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस हो जाएगा वो 100 माइनस पंद्रह कर देंगे तो आ जाएगा पचासी परसेंट। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो पचासी परसेंट है ये दिया हुआ है पचा पचासी सौ के, ठीक है, पचासी सौ रुपये दिया हुआ है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ से सपोज करिए एक परसेंट को हम किससे कोरिलेट कर सकते हैं, तो एक परसेंट बराबर हो जाएगा पचासी सौ बटे में पचासी, तो पचासी से पचासी सौ को कट करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पे सौ, ठीक है। तो इस तरीके से यानी एक परसेंट बराबर हो जाएगा सौ रुपये के। तो सीपी हमें ज्ञात करना है, तो सीपी बराबर क्या है, हंड्रेड परसेंट। अब इसमें हंड्रेड से गुणा कर दीजिए तो हंड्रेड गुणे हंड्रेड बराबर में हो जाएगा ये टेन थाउजेंड, ठीक है। यानी कि जो हमारा क्वेश्चन का आंसर होगा वो दस हजार रुपये होगा। फ्रेंड्स, अगर इसे हम फार्मूले से निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले देखिए हानि परसेंट का जो फार्मूला होता है, फार्मूले को हम लिख लेंगे। तो हानि परसेंट बराबर होता है हानि गुणे सौ बटे क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य। अब देखिए यहाँ पे, अब देखिए हमें हानि का परसेंट मालूम है, हानि मालूम नहीं है। तो यहाँ पे हम ना ऐसे करेंगे कि माना हानि बराबर यक्स, ठीक है। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य बराबर होता है विक्रय मूल्य प्लस हानि, ठीक है। तो यहाँ पे हम वैल्यू अब पुट करेंगे इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में हम वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू होगी, हानि 15% है तो यहाँ पे 15 लिख लिया। अब इसके बाद में हानि को हमने माना है कि यक्स है, गुणे में 100 कर दिया। अब यहाँ पे क्रय मूल्य हो जाएगा विक्रय प्लस हानि, तो विक्रय मूल्य क्या दिया हुआ है पचासी सौ प्लस हानि क्या है यक्स है। अब देखिए यहाँ पे हम अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, या तो थोड़ा सा हम इसे और सॉल्व कर लें। देखिए कुछ इसमें कॉमन है तो कट जाएगा, यहाँ से पाँच तिहाई पंद्रह और यहाँ से बीस पच्चीस सौ हो जाएगा। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई यानी तिरिया गुणा कर लीजिए, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बटे वन, तो इसका इसमें गुणा कर दीजिए और इसका इसमें गुणा कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा तीन से गुणा करेंगे तो तीन यक्स प्लस जीरो जीरो तीन पच्चीस पंद्रह, तीन बटे चौबीस पच्चीस, ठीक है। अब इसके बराबर में हो जाएगा, इधर में हो जाएगा बीस यक्स। अब देखिए क्या करेंगे कि बीस यक्स है यहाँ पे, यहाँ तीन यक्स है, तो तीन यक्स इसमें से माइनस हो जाएगा, तो बचेगा सत्रह यक्स बराबर में ये पच्चीस हजार पाँच सौ। अब इसको और सिंप्लीफाई करेंगे हम, तो यहाँ से यक्स की वैल्यू आ जाएगी, सत्रह से भाग कर दीजिए, तो सत्रह से इसमें कट करेंगे तो सत्रह एकम सत्रह और यहाँ पे आठ बच जाएगा पचासी, सत्रह पच्चीस पचासी, पंद्रह सौ आ जाएगा, ठीक है। यानी कि हानि जो हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये हो जाएगा। अब क्या करना है हमें, हानि पंद्रह सौ रुपया हो गया। अब यहाँ से हम क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य प्लस हानि, तो यहाँ पे विक्रय मूल्य दिया हुआ है पचासी सौ प्लस हानि कितना हुआ पंद्रह सौ का। अब दोनों को हम यहाँ पे प्लस कर लेंगे, प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पचासी सौ और पंद्रह सौ यानी कि दस हजार रुपये आ जाएगा। देखिए जो हमने ट्रिक बताया उससे भी दस हजार आ रहा है और जो फार्मूले से निकाल रहे हैं उससे भी। तो आप इसमें देख सकते हैं कितने आसान तरीके से मैंने ट्रिक से बताया, और ये देखिए फार्मूले से आपको काफ़ी कैलकुलेशन करना पड़ा और ये काफ़ी समय लगा इसमें। तो I hope कि ये ट्रिक आपको समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिए। Thank you, thank you so much.